अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं that is counter current multiplier. Counter current multiplier सबसे पहले हम लोगों को कोई भी टॉपिक पढ़ने के लिए ज़रूरी होता है कि हमें उसका जो है वो मतलब पता हो कि वो क्या चीज़ है। Counter means opposite, current stand for flow, और मल्टीप्लायर का मतलब होता है जिस तरह हम मल्टीप्लाई करते हैं किसी चीज़ को और वो ज़्यादा से ज़्यादा होती चली जाती है। Two multiplied by two is equal to four, यानी कि मल्टीप्लाई करना, ठीक है। तो counter current multiplier basically means कि ऑपोजिट फ्लो होता है हमारे पास। ऑपोजिट फ्लो होता है, किसमें ऑपोजिट फ्लो होता है? Loop of Henle. Loop of Henle के दो लिम्स होते हैं, हम लोगों को पता है, यूँ करके होती है loop of Henle, ठीक है। एक इसका ये डिसेंडिंग लिम्ब होता है और ये एक इसका असेंडिंग लिम्ब होता है। तो इनमें क्या होता है, ऑपोजिट फ्लो होता है। ये नीचे की तरफ फ्लो हो रहा है और ये ऊपर की तरफ फ्लो हो रहा है। तो ये ऑपोजिट फ्लो जो है ना, ये यूटिलाइज़ किया जाता है in order to maintain the hyper osmotic renal medulla. Hyper osmotic renal medulla का क्या मतलब है कि ये जो हमारे पास ये लूप्स होती हैं ना, मतलब ये सारी रीनल ट्यूब्यूल को निकाल के जो बाकी का अ, उसके अंदर होता है ना, किडनी के अंदर जो चीज़ें होती हैं उसको हम इंटरस्टिशियम का नाम देते हैं। तो उस इंटरस्टिशियम के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा सोल्यूट को ट्रैप करना, यहाँ से फ्लूइड जो है वो फ्लो कर रहा होता है और हम लोग यहाँ से जो है वो सारी सोल्यूट वगैरह इसके अंदर ट्रैप कर रहे होते हैं। तो इसकी वजह से इसकी ऑस्मोलैरिटी जो है इंटरस्टिशियम की इंक्रीज़ हो जाती है। इसको हम कहते हैं हाइपर ऑस्मोटिक रीनल मेडुला या इंटरस्टिशियम, ठीक है। मेडुला वो उसका अंदर वाला पार्ट होता है, you know it very well. तो उसकी डेफिनेशन की तरफ चलें तो mechanism by which the opposite flow in two limbs of loop of Henle, loop of Henle is used to multiply the gradient established by sodium two chloride potassium pump. तो अब मैं आपको बताती हूँ कि ये sodium two chloride potassium pump क्या चीज़ होती है। इसी के थ्रू जो है हम इसको यूटिलाइज़ करते हैं। सारा प्रोसेस जो होता है वो इसके ऊपर डिपेंड कर रहा होता है, इस पंप के ऊपर बेसिकली, ठीक है। और loop of Henle इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंस रखती है, इसका क्या रोल होता है इसको भी हम लोग देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग इसके स्टेप्स देख लेते हैं कि ये जो, अ, प्रोसेस होता है इसके स्टेप्स कौन से होते हैं। सबसे पहले स्टेप जो होता है उसको हम कहते हैं loop filling, second is active pumping, third is osmotic equilibrium and fourth is repetition, ठीक है। तो अब हम इन प्रोसीजर्स जो हैं उनकी, अ, डिटेल में चलते हैं। जी तो स्टूडेंट्स, अब हम लोग चलते हैं स्टेप्स की डिटेल में। सबसे पहले ये हम देखेंगे, ये एक loop of Henle बना के दी हुई है उन्होंने हमें, ठीक है। और ये हमारे पास जो पहला स्टेप है लूप फिलिंग का, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि जो भी हमारे पास फिल्ट्रेट आ रहा होता है, यानी कि जो भी हमारे पास ब्लड होता है, ब्लड से जो चीज़ें फ़िल्टर होकर आ रही होती हैं उनकी ऑस्मोलैरिटी कितनी होती है, 300 मिली ऑस्मोल्स पर लीटर, ठीक है। ये हमारे पास ऑस्मोलैरिटी का यूनिट है। और साथ में ये जो दरमियान में दिखाया हुआ है ये इंटरस्टिशियम है, इन रीनल इंटरस्टिशियम की ऑस्मोलैरिटी भी यही है 300, ठीक है। अब ये 300 मिली ऑस्मोल्स पर लीटर का जो फिल्ट्रेट आया उसने हमारे पास लूप को फिल कर दिया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, स्पेशली जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एक्टिव पंपिंग का स्टेप, ये जो हमारे पास ascending limb of loop of Henle होता है, स्पेशली हम मेंशन करेंगे कि थिक, अ, जो ascending limb of loop of Henle होता है उसके अंदर ये पंप्स होते हैं जिनको हम नाम देते हैं सोडियम पोटेशियम टू क्लोराइड या sodium two chloride potassium pump. जैसे कि उसका नाम बता रहा है कि उसने एक सोडियम, एक पोटेशियम और दो क्लोराइड को पंप करना है इधर ट्यूब्यूल से into the renal interstitium. अब जब वो इंटरस्टिशियम के अंदर आ जाएगा सोल्यूट तो इंटरस्टिशियम की ऑस्मोलैरिटी इंक्रीज हो जाएगी। आप देख रहे हैं 300 से 400 हो गई है और इसकी ऑस्मोलैरिटी चूँकि इसमें से सोल्यूट जो था वो इधर चला गया, इसकी ऑस्मोलैरिटी डिक्रीज हो गई है, 200 हो गई है। ठीक हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं हम ऑस्मोटिक इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम अब ये देखें ना आप यहाँ पे कि अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो पंप है ना इसकी जो कैपेसिटी होती है वो होती है 200 मिली ऑस्मोल्स पर लीटर, कि इसने जो कंसंट्रेशन ग्रेडियंट एस्टेब्लिश करना होता है ना वो 200 से ज़्यादा का नहीं हो सकता। यहाँ पे देखें 200 और 400 कितना डिफरेंस आ रहा है इन दोनों के दरमियान में, 200 का आ रहा है ना, बस इससे ज़्यादा ये पंप नहीं कर सकता। वो क्यों नहीं कर सकता? इसलिए क्योंकि अगर ये इससे ज़्यादा पंप करता है ना इधर, तो यहाँ से जो सोल्यूट होता है ना, यहाँ से सोल्यूट वो क्या करता है, यहाँ पे जो सेल्स होंगे, ये हमारे पास ट्यूब्यूल है ना, इस ट्यूब्यूल्स के सेल्स होंगे ऑब्वियसली, वो सेल्स के दरमियान में से वापस इसके अंदर बैक लीक होना शुरू हो जाता है। इसको हम कहते हैं पैरासेलुलर रूट। सेल्स के दरमियान में से वापस इसके अंदर बैक लीक होना शुरू हो जाता है, इसलिए 200 मिली ऑस्मोल से ज़्यादा ये कंसंट्रेशन ग्रेडियंट इस्टेब्लिश नहीं कर सकता। अब क्या होता है, और ये बात याद रखनी है कि ये जो लिम्ब है ना इसका, ये जो असेंडिंग लिम्ब है, it is impermeable to water. ये वाटर को परमिट नहीं करता, वाटर को अलाउ नहीं करता कि वो आइदर इसके अंदर मूव करे या इससे बाहर मूव करे। और ये वाला जो लिम्ब है it is specially for the water, ये वाटर के को बहुत ज़्यादा परमिएबल होता है, हाईली परमिएबल होता है, और ये सोल्यूट जो है उसकी मूवमेंट नहीं करवाता। ठीक है, तो अब इसने क्या करना है, हम लोगों को पता है कि वाटर ने किधर से किधर मूव करना होता है, जो कम ऑस्मोलैरिटी वाला एरिया होता है उससे ज़्यादा ऑस्मोलैरिटी वाले एरिया की तरफ मूव करना होता है। तो इसको हम कहते हैं ऑस्मोटिक इक्विलिब्रियम की मेंटेनेंस हो रही है, क्योंकि ये वाला एरिया तो वाटर को इम्परमिएबल है, तो इस वाले एरिया से वाटर जो है वो इसके अंदर मूव करना शुरू कर देगा। एज अ रिजल्ट हमारे पास क्या होगा, सोल्यूट की कंसंट्रेशन यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगी और will come in equilibrium with this renal interstitium. ठीक है, अब आप देख रहे हैं 400 और 400 हो गई है दोनों साइड पे। ओके, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या हो रहा है, नेक्स्ट स्टेप में ये हो रहा है कि ये जो हमारे पास ये चीज़ें हैं ये अब आगे मूव कर रही हैं, ये आगे हो गई हैं, ये देखिए 400 400 400 ये आगे चला गया, ठीक है, और ये 200 वाला आगे चला गया है, और यहाँ से अब नया 300 वाला आना शुरू हो गया फिल्टर हो गया। ठीक है, अब ये स्टेप हमारे पास रिपीट होता रहेगा। अब नेक्स्ट देखें कि नेक्स्ट हमारे पास जो यहाँ पे जो 400 वाला आया था, 400 वाला, ये देखें 400 वाला आया था ना, यहाँ से हम लोगों ने पंपिंग की, सोल्यूट की कंसनट्रेशन यहाँ पे डिक्रीज़ हुई और यहाँ पे इंक्रीज़ हो गई। अगेन 200 का कंसनट्रेशन ग्रेडियंट इंस्टेब्लिश हो गया। 300 और फोर फाइव हंड्रेड के दरमियान कितना डिफरेंस है, 200 का। और फिर उसके बाद क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे अगेन ऑस्मोटिक इक्विलिब्रियम एस्टैब्लिश हो रहा है, यहाँ से फिर वाटर जा रहा है और 500 500 हो रही है। इसी तरीके से हम इन स्टेप्स को रिपीट करते रहेंगे और यहाँ पे हमारे पास सोल्यूट जो है ट्रैप होता रहेगा, 500 600 700 ये इंक्रीज़ होता रहेगा। ये देखें 300 था यहाँ पे ऊपर बिल्कुल 300, फिर उसके बाद 700, 1000 एंड 1200। यानी कि जैसे जैसे हम इस तरह अंदर की तरफ चलते हैं ना, जैसे जैसे हम किडनी में बाहर से अंदर की तरफ मूव करते हैं, मेडुला की तरफ मूव करते हैं, तो ऑस्मोलैरिटी जो है वो इंक्रीज़ होती जाती है। और उसके लिए जो सारा स्टेप है वो मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर दिए।
स्टूडेंट्स, अब हमें पता होना चाहिए कि ये जो counter current multiplier mechanism है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ये क्यों चाहिए होता है। हमें ये कंसनट्रेटेड यूरिन जो है उसकी प्रोडक्शन के लिए चाहिए होता है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगी कि कंसनट्रेटेड यूरिन जो होता है ना उसको प्रोड्यूस करने के लिए हमें क्या चीज़ें चाहिए होती हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होता है यही कंसनट्रेटेड इंटरस्टिशियम चाहिए होता है, ठीक है। कंसनट्रेटेड इंटरस्टिशियम चाहिए है। दूसरे नंबर पर हमने उस कंसनट्रेटेड इंटरस्टिशियम को क्या करना है, उसको यूटिलाइज़ करने के लिए हमारे पास ए डी एच होना चाहिए, ठीक है। A D H anti diuretic hormone, जिसका हम लोगों को पता है कि वाटर को रीएब्जॉर्ब करवाता है, ठीक है। वाटर की एंटी डायूरेटिक मतलब कि यूरिन की प्रोडक्शन जो है उसके अंदर, यूरिन के अंदर वाटर की जो एक्सक्रीशन है उसको कम करवाता है। और तीसरे नंबर पे हमें इस इंटरस्टिशियम को कंसनट्रेटेड मेंटेन करके रखना है। एक दफ़ा हमने प्रोड्यूस कर लिया, उसको हम यूटिलाइज़ भी करें, लेकिन हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि उसको मेंटेन भी करके रखें। उसके लिए हमारे पास होता है counter current multiplier mechanism, sorry counter current exchanger, उसको भी हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोज़ में डिस्कस करेंगे। अब मैं आपको ना ब्रीफ सा ओवरव्यू देने जा रही हूँ कि ये हमारे पास कंसनट्रेटेड जो इंटरस्टिशियम होता है हम इसको किस तरीके से यूटिलाइज़ करते हैं कंसनट्रेटेड यूरिन प्रोड्यूस करने में। अब आप देखें ना, अगर हमारे पास इंटरस्टिशियम कंसनट्रेटेड होगा, बहुत ज़्यादा उसकी ऑस्मोलैरिटी होगी, तो वाटर क्या करेगा, वाटर कम ऑस्मोलैरिटी वाले एरिया से ज़्यादा ऑस्मोलैरिटी वाले एरिया की तरफ मूव करेगा, ठीक है ना। ये देखें ये वाटर निकल रहा है, यहाँ से वाटर निकलेगा, ठीक है। अब ये तो ठीक है, लेकिन इसके अलावा हमें ए डी एच भी चाहिए होता है कंसनट्रेटेड यूरिन को प्रोड्यूस करने के लिए। उसकी रीज़न ये है कि ये वाला जो एरिया है ना हमारे पास, ये वाला एरिया, ये जनरली वाटर को इम्परमिएबल होता है, लेकिन जब ए डी एच आता है ना तो ए डी एच इनकी परमिएबिलिटी को इंक्रीज़ कर देता है और फिर वाटर जो है वो इसमें से निकलना शुरू हो जाता है, ठीक है। अगर हम लोगों ने इस कंसनट्रेटेड इंटरस्टिशियम को यूटिलाइज़ करना है ना कंसनट्रेटेड यूरिन प्रोड्यूस करने के लिए, तो उसके लिए हमें ए डी एच चाहिए, ताकि ए डी एच जो है वो इनको कहे कि चलो भाई अब तुम पानी के लिए रास्ता खोल दो, पानी के लिए रास्ता खोल दो और पानी जो है वो मूव कर जाए, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास ए डी एच और ये कंसनट्रेटेड इंटरस्टिशियम मिल के रोल प्ले करते हैं कंसनट्रेटेड यूरिन की प्रोडक्शन में।